नमश्कार मैं शबीना परवीन और आप सभी देख रहे मिरे साथ भारत नुडिया बलिया में घर के हाथे में सोरे मकान मालिक की हत्या भिमपूरा थाना छेतर के भिमपूरा बजार के घटना दुकांदार दुकान खोलने गया तो देखा मकान मालिक का शो भिमपूरा थाना छेतर के भिमपूरा बजार इस्थित घर के हाथे में सोरे एक व्यक्ति की बदमाशों ने धाडार हत्यार से गोद कर हत्या कर दी वारदात की जानकारी मिलते ही इलाके में हड़कम मजगया सुचना पर पहुची पुलिस मामले की चानविन में जुट गई है बताय जा रहा है कि भिमपूरा गाउनिवासी विनोस सिंग का मकान भिमपूरा बजार में है गुरुवार की रात वो घर के हाथे में सो रहते हैं रात में बदमाशों ने किसी धादार हतिया से विनोत की निर्वम तरीके से हत्या कर दी घटना की जानकारी लोगों को शुकुरवार को तब हुई जब मकान में इसे दुकानदार ने अपनी दुकान खोली और में शटल का ताला खोलने के लिए मकान मालिक के पास गया वहां मकान मालिक का खून से लटफर शौद देख दुकानदार घबडा गया वो बाहर आकर सब को सूचना दी पर तकदर्शियों की माने तो उनके गर्दम पर चाकू से गोदे जाने का निशान है मिर्टक का शरीर चरपाई से गिरकर दर्वाजे के पास सिर्फ अंडर बियर पर जमीन पर पड़ा हुगा था अस्थानिय लोगों के अंसर मिर्टक अकेले ही रहता था उसकी पत्नी वा बच्चे मुंबई में रहते हैं उसके गलत सभाव से पत्नी वा बच्चे दुखी हैं उसके अवाज संबंदों की चर्चा भी लोग कर रहे थे बलियाप पुलिस अदिच्चक देवरंजन वर्मा भी जनकारी के बाद घटना अस्थल पर पोचे अस्थानिय लोगों से जरूरी जनकारी इकठा की घटना के संबन में बताया खत्या प्रतम दिरिश्य अप्रेव परसंग में की गई लगती है अब प्रतम दिरिश्टिय अप्रेम कर रहे हैं अथी ताजा खबरों के लिए बने रहें भारत मीडिया के साथ फर्क मिडिया के लिए बिल्खावट बलिया से घंचाम शर्मा की रिपोर्ट